भारत विज्ञान और तंत्रज्ञान में काफी बड़ी उपलब्धि हासिल कर रहा है और आज चंद्रयान 3 का प्रक्षेपण हो चुका है, जिसके चलते सभी के मन में उत्सुकता के भाव मौजूद है। चंद्रयान 1 और 2 की विफलता के बाद चंद्रयान 3 में क्या विशेषता है, यह जानने के लिए हमारे संवाददाता ने रुख किया रमन विज्ञान केंद्र का, जहां इस मिशन के विषय में जानकारी दी शिक्षा अधिकारी अभिमन्यु भेलावे ने।
दर्शकों, चंद्रयान 3 के प्रक्षेपण का अग्रिम क्षण आ चुका है। बोले तो खुशी से बोला जाए तो चंद्रयान 3 लॉन्च हो चुका है और इस वक्त हम मौजूद है रमन साइंस केंद्र में, जहां की आप देख पा रहे हैं चंद्र की छवि यहां, अ, दिखाई गई है। और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है रमन साइंस के शिक्षा अधिकारी अभिमन्यु भेलावे जी, जिनसे हम जानेंगे कि आखिर चंद्रयान 3 की क्या विशेषताएं थी। चंद्रयान 3 की क्या विशेषताएं थी, आप हमारे दर्शकों को बताइए।
चंद्रयान 3 देखिए ऐसा है, इसके पहले हमारे भारत की दो ऐसी मुहिम हो चुकी है, जिसमें हमने सबसे पहले चंद्रयान 1 भेजा था, वो 2008 में गया था और उसमें हमने चंद्रयान जो भेजा था वो चंद्रमा के आसपास घूम रहा था और उसमें से एक छोटा सा प्रोब हमने छोड़ा था जिसको हम लोग मून इम्पैक्ट प्रोब कहते हैं। तो ये प्रोब उसमें गिरा था और गिरते समय वहाँ से जो धूल मिट्टी जो ऊपर उछली थी उसका एनालिसिस करके उसने बताया था कि उसमें पानी का अंश है। तो भारत ये पहला देश था हमारा जिसने चंद्रमा पर पानी की खोज की थी। ये हमारी उपलब्धि है उस बारे में। और उसके बाद दूसरा हमने चंद्रयान 2 भेजा था 2019 में और उसमें जो था एक ऑर्बिटर था। ऑर्बिटर जो हमने 2019 में भेजा था वो अभी भी घूम रहा है चंद्रमा के आसपास और वो आज तक उसकी जानकारी जो है वो हमें दे रहा है। चंद्रयान 2 का ऑर्बिटर था, उसमें से एक आ, विक्रम नाम का लैंडर जो था वो चंद्रमा पे खुद उतरने के लिए हमने बनाया था, मतलब हमारे देश ने बनाया था, और वो वहाँ पे उतरते हुए थोड़ा सा क्षतिग्रस्त हो गया था, इसलिए चंद्रमा पे उतरने की जो हमारी मुहिम थी वो सफल नहीं हो पाई थी। उसको उसमें जो भी कठिनाइयाँ हुई थी इसरो के अनुसार वो सारी कठिनाइयाँ अभी दूर कर चुकी है और उसकी वजह से अब जो हमारा चंद्रयान 3 जो जा रहा है इसमें से जो लैंडर है वो सक्सेसफुली वहाँ पे उतर जाएगा और उतरने के बाद वहाँ से रोवर जो है वो भी बाहर आएगा और वो अपने एक्सपेरिमेंट करके करीब 14 दिन वो वहाँ पे काम करेगा और 14 दिन काम करते समय जो भी उसको जानकारी मिलेगी, जो एक्सपेरिमेंट वहाँ करने हैं वो करके उसकी सारी जानकारी हमारे पृथ्वी पर, मतलब हमारे इसरो के सेंटर में वहाँ से आएगी, ऐसा एक्सपेक्टेशन है।
अ, दर्शकों के मन में एक सवाल आता है हमेशा कि जो क्षेपणास्त्र जब प्रक्षेपित होता है तो उसका पूरा मॉनिटरिंग कौन, अ, कहाँ से किया जाता है और आखिर चंद्रयान 3 की मॉनिटरिंग कौन कर रहा है?
इसके मॉनिटरिंग के लिए देखिए ऐसा होता है कि अलग-अलग जगह पे कुछ स्टेशंस बनाए जाते हैं और वो स्टेशन जो है दो तीन जगह से ऑब्जर्वेशन इसका होता है और कई बार अलग-अलग समुद्र में भी ये सी के, क्या बोलेंगे, शिप के ऊपर इसके इंस्ट्रूमेंट मॉनिटर होते हैं, वहाँ से इसको ट्रैक किया जाता है कि वो कैसे जा रहा है और उसका जो कंट्रोल है वो इसरो के सेंटर से होता है। बेलालू करके एक जगह है बैंगलोर से कुछ अंतर पर, तो वहाँ पे इसका कंट्रोल है। ये सारी जानकारी अभी पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है, सबको मिल सकती है, तो वहाँ से आप कलेक्ट कर सकते हैं।
सभी वैज्ञानिक समुदाय के लिए और साथ ही साथ जनता के लिए भी आज का क्षण काफ़ी बड़ा महत्वपूर्ण रखता है। आज जनता को क्या बोलना चाहेंगे आप?
जनता को यही कहना है कि ये अगर हम आसानी से और सक्सेसफुली अगर चंद्रमा पे लैंड करते हैं तो ये एक बहुत बड़ी उपलब्धि होगी, क्योंकि चंद्रमा पे उतरने वाले बहुत कम देश हैं, कुछ ही देश है जो चंद्रमा पर अपना, अपना ऑब्जेक्ट कोई है वो सक्सेसफुली उतार पाए हैं। तो अगर इसमें हमें कामयाबी मिलती है तो ये देश के लिए बड़ी उपलब्धि होगी, टेक्नोलॉजिकल और साइंटिफिक रिसर्च में एक बड़ी उपलब्धि होगी, क्योंकि उन गिने चुने देशों के पंक्ति में हम लोग जाके बैठेंगे और ये देश के लिए बड़ा गौरवान्वित क्षण होगा। और इसलिए आज सफल उसका प्रक्षेपण हो चुका है, कुछ ही देर पहले यहाँ से प्रक्षेपित हुआ है और रॉकेट जैसे ही आगे जाएगा, जाने के बाद करीब करीब 40 दिन का समय उसको लगेगा। 40 दिन के समय के बाद ये हमारा जो चंद्रयान है चंद्रमा के 100 किलोमीटर के एक कक्षा में स्थापित होगा और वहाँ से फिर ये जो उसका लैंडर है वो अलग होकर वो उस पर लैंड करेगा। और उस समय की हमें सबको अभी प्रतीक्षा होगी कि हमारा जो लैंडर है सक्सेसफुली उस पर लैंड करे और लैंड करने के बाद वहाँ से रोवर निकल के जब आ, सारी जानकारी इकट्ठा करेगा, ये बड़ा बड़ा ही गौरवान्वित क्षण होगा और सबके दिल में, हम सर, सभी भारतवासियों के दिल में इसके लिए एक बड़ी प्रतीक्षा है और सब इसके तरफ आशा से देख रहे हैं।
धन्यवाद सर, आपने हमसे बात की और जनता से बात की। तो दर्शकों, जैसा कि आपने देखा, चंद्रयान 3 का प्रक्षेपण हो चुका है। सभी के आंखों में आशा की किरण है। आखिर ये जो अभियान है, दो अभियानों की विफलता के बाद सफलता, कहीं ना कहीं सफलता की आशा सभी के मन में है। साथ ही साथ संशोधक वैज्ञानिकों के भी मन में कहीं ना कहीं काफ़ी बड़ी आशा इस वक्त हमारे मौजूद है। और इस अभियान के सफलता के बाद कहीं ना कहीं भारत का नाम विश्व के परचम पर, विश्व के पटल पर भारत का नाम कहीं ना कहीं काफ़ी बड़े तौर पर लिया जाएगा। तो दर्शकों, इसी के साथ कैमरा पर्सन अजीत कुमार के साथ मैं मनीष टेमरे, INBCN NEWS के लिए nagpur.